नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस YouTube चैनल पर। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक और नए आईपीओ के बारे में। कंपनी का नाम है knowledge marine and engineering works limited. तो कंपनी की बेसिक इन्फॉर्मेशन और आईपीओ की ऑफिशियल डेट्स एंड डिटेल्स की जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए, मार्च के महीने में बहुत सारे अच्छे अच्छे आईपीओज आने वाले हैं और कुछ आईपीओज आ भी चुके हैं। इसी लाइन में एक और नया आईपीओ आ चुका है जिसका नाम है knowledge marine and engineering works limited का आईपीओ। तो चलिए सबसे पहले इस कंपनी के प्रोडक्ट एंड सर्विसेज के बारे में समझ लेते हैं कि कंपनी किस तरीके के प्रोडक्ट बनाती है और कंपनी का जो बिजनेस है किस फील्ड में है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोडक्ट एंड सर्विसेज में कंपनी जो है mainly pilot boats, tug boats, survey boats and grab dragger, ये जो नाम का होता है ये बनाने का काम करती है। अब मैं आपको बता दूं कि ये जो है नावें होती हैं जो समुद्र में चलाई जाती हैं, अलग-अलग तरीके की होती हैं, डिफरेंट डिफरेंट काम के लिए डिफरेंट डिफरेंट तरीके की बोट्स होती हैं, वो बनाने का ये कंपनी काम करती है या इससे रिलेटेड प्रोडक्ट बनाती है। जैसे कि आपने नाम भी पढ़ा होगा कि नॉलेज मरीन इंजीनियरिंग, तो मरीन इंजीनियरिंग से रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट हैं ये कंपनी बनाती है और बोट्स बनाने का ये मेनली काम करती है। जब आप इसकी वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको ज़्यादा एक्सप्लेनेशन मिलेगा कि प्रोडक्ट क्या क्या है। यहाँ पर मैंने सिर्फ नाम दिए हैं और आप इसकी वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको फ़ोटो भी दिख जाएंगे कि कौन सी बोट किस तरीके से दिखती है और क्या काम में आती है। अब चलिए सबसे पहले जान लेते हैं यहाँ पर इसके फाइनेंशियल के बारे में। यहाँ के फाइनेंशियल को तीन भागों में डिवाइड किया गया है, total assets value, total revenue and profit after tax. यहाँ पर 31 मार्च 2018, 31 मार्च 2019, 31 मार्च 2020 और यहाँ पर 30 सितंबर 2020, यानी कि ये वन वन ईयर के नंबर हैं और यहाँ पर केवल 6 मंथ के दिए हैं। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। और एक और बात, यहाँ पर जो भी वैल्यू है ये लाख में है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब देखिए 31 मार्च 2018 को हम एसेट्स वैल्यू देखें तो 1409 लाख के करीब थी, यहाँ पर आप देख सकते हैं 1409 लाख के करीब थी। वहीं ये बढ़कर 2019 में, मतलब एक साल बाद दो हज़ार नौ सौ चौरानवे लाख के करीब हो गई। वहीं 31 मार्च 2020 की बात करें तो ये बढ़कर 3550 लाख के करीब हो गई। और यहाँ पर अगर थोड़ा सा और आगे देखें, यानी कि 30 सितंबर यानी 6 महीने में ही तीन, तीन लाख, तीन हज़ार तीन सौ इक्यासी लाख के करीब ये होती हुई नज़र आई। यानी कि लॉकडाउन में ये 6 महीने के हैं, लेकिन इसकी जो एसेट्स क्वालिटी है इसमें सुधार होता हुआ नज़र आ रहा है। यानी कि कंपनी ग्रोथ में है, कोई दिक्कत नहीं है। लॉकडाउन में इसको ज़रा भी इसकी एसेट क्वालिटी पर फ़र्क नहीं पड़ा है, बल्कि थोड़ा सा बढ़ती हुई नज़र आ रही है। वहीं अगर बात करें टोटल रेवेन्यू की, तो यहाँ पर एक हज़ार चौंसठ।
लाख का जो रेवेन्यू है यहाँ पर 31 मार्च 2018 को आया। मैं 31 मार्च 2019 को एक हज़ार उनसठ मिलियन का, यानी कि थोड़ा सा कम होता हुआ नजर आया। वहीं 31 मार्च 2020 को 2417 लाख का, और यहाँ पर अगर बात करें 30 सितंबर 2020 तक की, यानी कि छः महीने की, अभी पूरा साल नहीं हुआ है, तो यहाँ पर एक हज़ार छः सौ चौंतीस जो है लाख का यहाँ पर प्रॉफिट जो रेवेन्यू होता हुआ नज़र आया। अगर इसको डबल करें तो करीब बत्तीस बत्तीस सौ लाख के करीब होता है, जो कि हम डबल नहीं करेंगे, अभी देखते हैं इसके क्या फाइनेंशियल आएंगे। तो देखिए यहाँ पर भी आपको ग्रोथ साफ-साफ दिख रही है, रेवेन्यू में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा है। अगर लॉकडाउन की बात करें तो लॉकडाउन में भी इस कंपनी को ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ा है। वहीं अगर बात करें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, देखिए प्रॉफिट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी कंपनी के लिए, तो 2018 मार्च में 143 लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ। उसके बाद 31 मार्च 2019 को 270 लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ। वहीं 31 मार्च 2020 को 424 लाख का प्रॉफिट हुआ। वहीं बात करें अगर 30 सितंबर 2020 तक की, यानी पिछले छः महीने में, तो 380 लाख का यहाँ पर प्रॉफिट होता हुआ नजर आया। ये देखिए छः महीने का अगर इसको डबल करेंगे तो ये जस्ट डबल हो जाएगा और करीब करीब यहाँ पर 76 यानी कि 760 लाख का, क्योंकि ये छः महीने का है तो यहाँ पर ऑब्वियसली बढ़ता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पर प्रॉफिट में भी कोई भी दिक्कत आती हुई नज़र आ रही नज़र नहीं आ रही है। यानी कि चारों चीज़, जो तीनों चीज़ें मैंने आपको बताई, चाहे एसेट्स क्वालिटी हो, चाहे रेवेन्यू हो, चाहे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हो, आपको यहाँ पर ये बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है और इसमें लगातार ग्रोथ देखी जा रही है। वहीं अगर बात करें इसकी डिटेल की आईपीओ की, तो देखिए 9 मार्च से ये ओपन होगा, 12 मार्च तक आईपीओ ओपन रहेगा अप्लाई करने के लिए, यानी 12 मार्च तक क्लोज हो जाएगा। ये फिक्स प्राइस इशू है, इसको भी आप देख लें। फेस वैल्यू दस रुपये प्रति इक्विटी शेयर है। अगर आईपीओ प्राइस की बात करें तो सैंतीस रुपये प्रति इक्विटी शेयर आपको मिलेगा। वहीं मार्केट लॉट की बात करें तो तीन हज़ार रुपये का, तीन हज़ार लॉट्स, तीन हज़ार का एक लॉट्स बनाया गया है, यानी एक लॉट में तीन हज़ार शेयर्स आएंगे। आप मिनिमम इतने के लिए ही अप्लाई कर सकते हैं। ये B S E S M E में जो है ये लिस्ट होगा। टोटल इसमें जो ये ला रहे हैं आईपीओ है, ये ज़्यादा का नहीं है, वन पॉइंट नाइन टू करोड़ रुपए का ही है, ज़्यादा का नहीं है, छोटा सा आईपीओ एसएमई आईपीओ है। और अगर बात करें यहाँ पर शेयर्स की, तो यहाँ पर दो करोड़, दो करोड़ तिहत्तर तिहत्तर लाख, दो करोड़ नहीं है सॉरी, सत्ताईस लाख छत्तीस हज़ार शेयर्स जो है मार्केट में ट्रेड करने के लिए उतरने वाले हैं। वहीं बात करें लॉट्स की, तो आप मिनिमम और मैक्सिमम दोनों में ही एक लॉट अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें तीन हज़ार शेयर्स रहेंगे और जिसकी वैल्यू एक लाख ग्यारह हज़ार रुपये के अप्रोक्सीमेट रहेगी। तो देखिए इस तरीके से आईपीओ था। लेकिन अब बात आती है कि इस आईपीओ में आपको अप्लाई करना चाहिए या फिर इस आईपीओ को इग्नोर करना चाहिए। देखिए अभी मार्च के महीने में बहुत सारे ऐसे अच्छे आईपीओज आने वाले हैं जो कि रिटेल निवेशकों के लिए बहुत ही ज़्यादा मुनाफेजनक रहने वाले हैं। अब ये जो आईपीओ है सैंतीस रुपये का, इसका प्राइस बैंड तो ज़रूर है, लेकिन आपको एक लॉट इसमें अप्लाई करने के लिए लगभग अपने एक लाख ग्यारह हज़ार रुपये होल्ड करवाने पड़ेंगे। दूसरी बात यह है कि इस आईपीओ में आपको कितना गेन मिलेगा ये भी निश्चित नहीं है। हो सकता है डिस्काउंट प्राइस पर ओपन हो, क्योंकि छोटा आईपीओ ना हमेशा रिस्क रहता है और आपको ये ज़रूरी नहीं कि यहाँ पर लिस्टिंग पर गेन देखने को मिले ही, क्योंकि ज़्यादा इसमें निवेशक इंटरेस्ट नहीं लेते हैं। अधिकतर जो निवेशक होते हैं वो बुक बिल्ट बुक बिल्ट जो इशू आता है जिसमें प्राइस बैंड होता है उसके लिए भागते हैं और उसमें ही ज़्यादा सब्सक्रिप्शन देखने को मिलता है। तो मेरी राय यही है कि मार्च के महीने में ऑलरेडी दो, जैसे कि आज आपने देखा कि एमटीआर का जो आईपीओ है आज ख़त्म हो रहा है और आठ तारीख से एक और नया आईपीओ है जो कि इजी ट्रिप वाला आईपीओ है वो भी शुरू होने वाला है। तो यहाँ पर बहुत सारे बुक बिल्ट इशू आने वाले हैं, तो आपको इनके चक्करों में पड़ के अपनी पूंजी को ब्लॉक नहीं करवाना चाहिए, मेरी यही राय है। आप इसमें अप्लाई ना करें, ये आपके लिए नहीं है, रिटेल निवेशकों के लिए नहीं होता है। और अगर रिटेल निवेशक अप्लाई भी करते हैं तो उनके लिए है जिनके पास अनाप शनाप बहुत सारा पैसा होता है और वो अपना पैसा बहुत जगह लगाने की कोशिश करते हैं। तो मुझे लगता है कि आम निवेशक को या छोटे जो निवेशक हैं, हमारे जैसे निवेशक हैं जो जिन्होंने अपनी शुरुआत करी है या जिनको अभी पाँच छः साल ही हुआ है, उनको अभी इस आईपीओ में अप्लाई नहीं करना चाहिए, क्योंकि उनको ज़्यादा नॉलेज भी नहीं होता है और इसमें गेन मिले ना मिले और कब तक इसको होल्ड करना पड़ेगा, तमाम इश्यूज़ रहते हैं। तो मेरे ख्याल से मेरी राय यही है कि आपको इस आईपीओ को हाथ नहीं लगाना चाहिए। आपने देखा सब सब चीज़ जानना ज़रूरी है, कंपनी क्या करती है, कौन सी कब लिस्ट हो रही है, कितने पर लिस्ट हो रही है, क्या है, हर चीज़ जानना ज़रूरी है। इसलिए मैं आपको हर वीडियो बनाता हूँ, छोटा से छोटा वीडियो, बड़ा से बड़ा वीडियो, और हर चीज़ आपके बारे में यहाँ पर आपके लिए बनाकर लाता हूँ। क्योंकि देखिए जानना हर चीज़ ज़रूरी है, करना अपन को जो जितना है लिमिटेड है, लेकिन जानना तो हर चीज़ ज़रूरी है, क्योंकि share market में जितना ज़्यादा आप जानोगे उतना ज़्यादा आपकी एक्यूरेसी ज़्यादा बढ़ती जाएगी। तो देखिए हर चीज़ जानना ज़रूरी है, इसलिए वीडियो आपके लिए बनाया गया है। अप्लाई करने की सलाह बिल्कुल भी नहीं है इस आईपीओ में, तो आप ध्यान रखें। अगर आप अप्लाई करते हैं अपनी रिस्क पर करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर पूछ लें। वीडियो केवल आपको एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाया गया है। तो आई थिंक वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, धन्यवाद।